Hello friends, welcome to my channel Taste Ka Jahan. तो आज हम बनाने वाले हैं chickenbuns, जो बिल्कुल bakerystyle में बनकर रेडी होते हैं। और सबसे मज़ेदार बात यह है कि हम इसे withoutoven बनाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे 1 tsp ईस्ट। हमने इंस्टेंट ड्राई ईस्ट लिया है, जिसको एक्टिवेट करने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे 2 teaspoon sugar and half cup warm water. बहुत ज़्यादा गर्म आपको नहीं लेना है, पर हाँ थोड़ा सा वार्म वाटर हम लेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करके साइड में 10 मिनट्स के लिए रख देंगे, जिससे हमारा ईस्ट जो है वो अच्छे से फोमी हो जाएगा, उसमें झाग आ जाएगा और ये एक्टिवेट हो जाएगा। अब एक दूसरे बाउल में हम ले लेंगे 2 cup Maida और अब इसमें हम ऐड कर देंगे 1 Egg. इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे half teaspoon salt, 2 tablespoon oil. हमने कुकिंग Oil लिया है और हमारा ईस्ट जो हमने एक्टिवेट होने रखा था, ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके एक सॉफ्ट dough हम रेडी कर लेंगे। इसके बाद हम इसे Oil से भी ग्रीस करके अच्छे से गूंद लेंगे। ये हमारा dough रेडी हो चुका है। हम इसे at least 2 to 3 hours के लिए रख देंगे। इसके बाद हम Stuffing रेडी कर लेते हैं। हमने लिया है एक फ्राई पैन, उसमें ऐड कर देंगे one one teaspoon chopped garlic and chopped ginger. उसे 2 मिनट्स के लिए सौटे कर लेंगे। इसके बाद हम ऐड करेंगे 1 medium size का Finely chopped onion. हमने boiled and shredded chicken add कर दिया है। हमने चिकन को, अ, Salt डाल के बॉईल कर लिया था। और अब हम ऐड कर रहे हैं 2 tbsp Maida. अच्छे से उसे भून लेंगे। इसके बाद हम ऐड कर देंगे 1 cup Milk. सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम ऐड कर देंगे Chopped capsicum and corn. हमने Boiled Corn लिया है। इसके बाद इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। अब ऐड कर देंगे half teaspoon salt, black pepper powder, Garam masala powder, Red chilli powder. ये सारा कुछ हमने हाफ टी स्पून लिया था। अब हम ऐड कर रहे हैं 1 teaspoon dark soya sauce and 1 teaspoon red chilli sauce. अब हमने चीज़ का स्लाइस ऐड कर दिया है और थोड़ा सा Mozzarella Cheese हम इसमें ग्रेट करके डाल देंगे। आप अपना कोई भी फेवरेट चीज़ ऐड कर लीजिएगा और हमारा Stuffing रेडी है। आफ्टर 2 आवर्स हमारा dough बहुत अच्छे से राइज़ हो गया है। हम उसमें इस तरह से पंच कर देंगे जिससे कि उसका एयर बाहर निकल जाए और उसे एक बार फिर 2 मिनट्स के लिए गूंद लेंगे।
अब हम इसे इस तरह से रोल कर लेंगे और उसके छोटे छोटे जो है पेड़े बना लेंगे। पेड़े आपको medium size के बनाने हैं, बहुत ज़्यादा छोटे या बड़े नहीं बनाने। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हमने इसके सारे पेड़े रेडी कर लिए हैं। अब हम इसमें चिकन का Stuffing फिल कर देंगे। इस तरह से थोड़ा सा आटा लेके हम उसे हाथों से जो है शेप देंगे। ये देखिए थोड़ा सा बड़ा जो है हमने उसे कर लिया है। अब इस तरह से हम चिकन का Stuffing जो है सेंटर में रखेंगे और इसे यूँ हम बंद कर देंगे। आपको बहुत अच्छे से इसे क्लोज़ कर देना है। जिस तरह से आपने वीडियो में देखा बस इसी तरह बहुत ही सिंपली हो जाता है और ये हमने रेडी कर लिया है। अब हमने एक अंडा लिया है, उसमें से हम येलो पार्ट अलग करके उसे फेंट लेंगे और ये हमारे सारे बंस के ऊपर जो है अंडे का येलो पार्ट उसे ग्रीस कर देंगे और उस पर अब हम वाइट एंड ब्लैक तिल जो है स्प्रिंकल कर देंगे। इससे जो है बहुत ही अच्छा दिखने में लुक आता है। ये देखिए हमारे बंस जो हैं वो बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। इसे आप टेन मिनट्स के लिए साइड में रख दें। उसके बाद हमने एक पतीली ली है, उसमें Salt डाल के जो है आप कोई भी स्टैंड रखें और उसमें अपना बेकिंग ट्रे रख दें। आपको इसे थर्टी फाइव मिनट्स तक बेक करना है। आफ्टर थर्टी फाइव मिनट्स ये देखिए हमारे chickenbuns जो हैं वो बिल्कुल bakerystyle में बनकर रेडी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहे हैं। आप प्लीज़ इसे ट्राई करिएगा, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसे घर में बनाया है या बाहर से मंगवाया है। अब इसे इसी तरह से सॉफ्ट बनाए रखने के लिए हम एक गीले कपड़े से टेन मिनट्स के लिए ढक देंगे। आफ्टर टेन मिनट्स आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी हो गया है। ऊपर नीचे हर जगह से जो है गोल्डन हो गया है। मैं आपको एक बन जो है दिखाती हूँ। ये देखिए ये बिल्कुल ही सॉफ्ट है, बहुत अच्छे से टूट रहा है। आप प्लीज़ इसे ट्राई करिएगा एंड कमेंट करिएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं आपसे जल्द ही एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इंजॉय करिए chickenbuns. Thank you so much. Bye bye.